हेलो दोस्तों टिप नमबर वन है अफसाद से लड़ने के लिए जी हाँ अफसाद यानि की तनाव या फिर डिप्रेशन से लड़ने के लिए केला काफी अच्छा माना जाता है इसके अंदर ट्राइपो पैने नामब एक तत्व होता है जो हमारे मस्तिश्क तक खुशे के हॉर्मोंस को रिलीस करता है जिसके वज़े से आफसाद को कम करने में हमें काफी ज्यादा सहायता मिलती है कसरत करने से पहले दो केलो का सेवन करना ना केवल आपको थोड़ी सी उर्जा देता है बनकि आपके शरीर के अंदर शुगर लेवल को मिन्टेन करने में भी ये काफी ज्यादा अच्छा रहता है टिप नमबर फ्री पैलो की जक्रन को दूर करने के लिए भी केले बहुत रहती अच्छे माने जाते हैं केले का सेवन करने से कसरत के दورान पैलो की मास पेशों में होने वाली जक्रन को काफी हद तक कम किया जा सकता है इसलिए हर जिम ट्रेनर आपको कस्वत करने से पहले केले खाने की सला देता है टेप नमबर फॉर हटियों को मस्बूत बनाने के लिए भी केला काफी अच्छा माना जाता है केले के अंदर कैशन की मातरा काफी ज्यादा होती है जो ना केवल आपकी हट्टियों को मस्बूत बनाता है बलकि शरी को भी संतुरित बनाता है टेप नमबर फाइफ पीरिट्स में लाबकारी होता है केला जी हाँ पीरिट्स के दौरां पीमेस की समस्या काफी ज्यादा होती है महिलां को इस समस्य में काफी ज्यादा तनाव होता है इसलिए आप चाहें तो पीलेट्स के दौरां भी केले का सेवन कर सकती है क्योंकि यह PMS के दौरा होने वाले तनाव को काफी हद तक कम कर देता है टेप नमबर 6 है मदू में याने की डायबिटी से लड़ने के लिए क्योंकि केले के अंदर विटमिन B6 होता है जो की सूजन और वजन दोनों को ही कम करने में काफी ज़्यादा सहायव होता है इसी के साथ साथ ये type 2 diabetes से लडने में भी काफी ज़्यादा मददकार होता है So friends, देखा आपने किस तरीके से बहुत ही महतोपून कारण होते हैं जिसकी वज़े से आपको केले को खाना या तो फिर डॉक्टर या फिर आपका जिम ट्रेनर हमेशा सजिस्ट करते रहते हैं इसलिए केले का सेवन आपके लिए काफी ज्यादा हिदकारी हो सकता है मेरी इस वीडियो को देखिए और अपने व्यूज को हमारे साथ शेयर करिए मेरी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए